इस इन्फॉर्मेटिव वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि जो हमारे घर तरफ जो ट्रांसफार्मर लगे होते हैं उसको कौन सी कौन सी ऐसे safety प्रोवाइड किया जाए जिसके चलते ये ट्रांसफार्मर लंबे समय तक वर्किंग कंडीशन में रहे। हमारे घरों तरफ अक्सर ये होता है कि ट्रांसफार्मर बार बार छः महीना साल भर में एटलीस्ट दो साल में तो जल ही जाता है। तो इसमें कौन सी कौन सी ऐसी safety हम लोग इसमें लगा के रखें जिसकी वजह से ट्रांसफार्मर लंबे समय तक वर्किंग कंडीशन लंबे समय तक वर्किंग कंडीशन में रहे। तो दोस्तों मैं इस वीडियो में दोस्तों यही चीज़ को डिफाइन करने वाला हूँ कि इसमें कौन सी कौन सी safety इक्विपमेंट लगाए कि ये लंबे समय तक चलते रहे। दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें जिसके जरिए आप एक अच्छी नॉलेज लें। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले आता है ये ये जो आपको दिखाई दे रहा है, ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये है लाइटिंग अरेस्टर। ये होता है कि हमारे जैसे बरसात के मौसम में जो बिजली कड़कती है, आकाशीय बिजली जो होती है, उसको ट्रांसफार्मर से बचाने के लिए ये डिवाइस तीनों फेज़ में आर वाई भी तीनों फेज़ में एक एक करके लगा होता है। तो सबसे पहले ये आप देखें कि ये जला ना हुआ हो, अगर ये जला हुआ हो तो उसको तुरंत चेंज किया जाए। एटलीस्ट वन ईयर में कम से कम जब बरसात का मौसम स्टार्ट होने वाला होता है तो इसमें चेंज ज़रूर कर लीजिए या चेकअप ज़रूर करा लीजिए अपने इलेक्ट्रिशियन को बुला। नंबर टू में आता है फिर ए बी स्विच। ये जो आपको तीन दिखाई दे रहा है कि ये एक, ये एक, ये जो ये जो पार्ट देख रहे हैं ये तीनों, ये है ए बी स्विच यानी कि एयर ब्रेक स्विच। जब कभी एक ट्रांसफार्मर का मेंटेनेंस काम किया जा रहा हो, जैसे कि ट्रांसफार्मर में तेल चेंज किया जा रहा हो या तो फिर फ्यूज़ वगैरह जो भी है उसको बांधने के लिए, लगाने के लिए यहाँ पे ए बी स्विच लगा हुआ है ताकि ग्यारह हज़ार यहीं तक आए, ए बी स्विच के माध्यम से ग्यारह हज़ार को काट दिया जाए और आगे का मेंटेनेंस काम किया जा सके। तो इस कारण से यहाँ पे ए बी स्विच लगा होता है। और इसको भी आप देखें कि A B switch working condition में है या फॉल्ट हो गया। अगर फॉल्ट हो गया तो उसको फ़ौरन चेंज करें। और सबसे मेन जो ये है, ये है ड्रॉप आउट फ्यूज़ यानी कि डीओ फ्यूज़। यानी कि ये जो फ्यूज़ का जो डिज़ाइन है ये डीओ फ्यूज़ है, इसको डीओ फ्यूज़ बोलते हैं। इसका फुल फॉर्म होता है ड्रॉप आउट फ्यूज़। ये क्या होता है कि जब कहीं फ्यूज़ अगर कटता है तो इसके जो ये जो वाइट आपको पाइप दिख रहा है ये ओपन होता है यानी कि गिर जाता है, ऐसे करके लटका हुआ रहता है। तो उसे हम दूर से ही देख करके पता कर सकते हैं कि ये ट्रांसफार्मर का फ्यूज़ जल चुका है। तो फ्यूज़ हमेशा ट्रांसफार्मर के वाइंडिंग का जो वायर होती है उसे हमेशा पतला लगा। और उसके बाद इलेवन के भी जो आता है ये बूस्ट में ट्रांसफार्मर पे। अब ट्रांसफार्मर में safety सबसे पहले तेल, एटलीस्ट कम से कम छः महीना में ट्रांसफार्मर का तेल इलेक्ट्रिशियन को बुला करके ज़रूर चेक करना चाहिए। तेल अगर नहीं रहेगा तो ट्रांसफार्मर का जो वाइंडिंग होती है वो पूरी तरीके से जल कर खाक हो जाएगी। ट्रांसफार्मर में तेल चेक करने के लिए यहाँ पे ये जो आपको ढक्कन दिख रहा है इसको खोलेंगे और खोलने के बाद अगर इसमें अगर तेल अगर दिखाई दे रहा है तो समझ लीजिए तेल ट्रांसफार्मर है, अगर नहीं दिखाई दे रहा है तो उसमें तेल डालने की आवश्यकता पड़ेगी।
तो ट्रांसफार्मर को एटलीस्ट सिक्स मंथ में तेल को एक बार चेक करना चाहिए। उसके बाद ये जो कंजर्वेटर में ये जो लगा हुआ ब्रीथर, इसको भी बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है, क्योंकि बरसात के मौसम में अक्सर नमी हो जाता है। तो ये जो नमी होती है वो ट्रांसफार्मर में नहीं जाने के लिए इसमें ब्रीथर लगाया जाता है। ये कंजर्वेटर के यहाँ सामने में ये प्लास्टिक का एक ब्रीथर लगा होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो पार्ट है ये एक ब्रीथर है, इसमें होती है सिलिका जेल, ये नमी को सोखता है। ये बहुत जगह प्रयोग किया जाता है, जहाँ पे नमी वाली चीज़ होती है वहाँ पे सिलिका जेल को रखा जाता है ताकि वो जो आसपास की मौजूद जो नमी है उसको सोख ले और जो इक्विपमेंट है उसको मॉइस्चराइज होने से बचा ले। और जो इसका और एक safety हो गया, इसकी जो न्यूट्रल वाली होती है उसकी अर्थिंग को हमेशा रेगुलर चेक करते रहना। साल भर में कम से कम इसको एक बार ज़रूर चेकअप करा ले अपने इलेक्ट्रिशियन को बुला करके। जबकि ये जो न्यूट्रल की वायर होती है, जो अर्थिंग क्या होता है डायरेक्ट ज़मीन से, ये जो न्यूट्रल होती है, ये जो डायरेक्ट ज़मीन से जो अर्थिंग किया होता है वो समय के साथ जैसे जैसे लोड बढ़ता है वो पूरी तरीके से जल जाती है। ये जो न्यूट्रल आपको यहाँ पे दिख रहा है, ये जो न्यूट्रल है, ये न्यूट्रल डायरेक्ट यहाँ पर आकर के ज़मीन से जाके अर्थ होती है। तो इसको चेकअप करा ले। लाइटिंग अरेस्टर है उसको भी एक सेपरेटली अर्थ किया जाता है। तो एक अर्थिंग वहाँ हो गया, एक अर्थिंग न्यूट्रल वाला हो गया, और जो तीसरा अर्थिंग है बॉडी का। ये जो बॉडी है, बॉडी में भी आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे अर्थिंग किया हुआ है। तो टोटल तीन अर्थिंग हो गया, जिसके यहाँ पे यहाँ पे तीन अर्थिंग बनाया गया। एक पहला लाइटिंग अरेस्टर के लिए, दूसरा न्यूट्रल के लिए ट्रांसफार्मर का, और तीसरा ट्रांसफार्मर की बॉडी के लिए। और ये इसका डिस्टेंस तीनों आपस एक दूसरे में छः छः फीट के डिस्टेंस में रहते हैं।
और जो लास्ट है लोड बैलेंस, हमारे घरों तरफ अक्सर होता है क्योंकि ये जो थ्री फेज़ का जो सप्लाई आ रहा है, एक फेज़, दो फेज़, थ्री फेज़, तो इसमें तीनों में लोड बैलेंस होना चाहिए। ऐसा नहीं कि एक फेज़ में दस घर जल रहा है और दूसरा फेज़ में एक घर जल रहा है और तीसरा फेज़ में पचास घर जल रहा है, ऐसा नहीं होने चाहिए। तीनों में बैलेंस लोड चलना चाहिए। जैसे कि मान लीजिए एक फेज़ में बीस घर चल रहा है तो दूसरा फेज़ में बीस घर चलना चाहिए और तीसरा घर में बीस घर चलना चाहिए। मान लीजिए अगर तीस ही घर है टोटल तो दस दस घर तीनों फेज़ में रहना चाहिए। इससे ट्रांसफार्मर बहुत लंबे समय तक चलता है। तो सबसे पहले पूरी एक समरी बना लेते हैं कि कैसे कैसे देखना है। तो सबसे पहले लाइटिंग अरेस्टर हर बरसात मौसम में स्टार्ट होने से पहले इसको चेक चेकअप करा ले। अगर जला हुआ है तो तुरंत चेंज करे, अगर नहीं जला हुआ है तो उसको छोड़ करके जो जला हुआ है उसको चेंज करे। तो पहला नंबर पर देख लिए, हर एक साल लाइटिंग अरेस्टर चेंज करने की आवश्यकता पड़ती है। दूसरा हो गया A B switch. A B switch जल्दी ख़राब नहीं होता है। ये एक बार लग अच्छा क्वालिटी का अगर आप लगवाते हैं, चाहे अच्छा क्वालिटी का अगर है लगा हुआ है तो वो दस साल, बीस साल, पचास साल लगभग लाइफ टाइम भी चल जाता है स्विच। तो स्विच ज़्यादा ख़राब नहीं होता है। और तीसरा फ्यूज़, और जो चौथा है वो ट्रांसफार्मर का ऑयल। ट्रांसफार्मर का ऑयल हर एक छः महीना में चेक करना चाहिए कि कम हो गया है। पांचवा आता है ब्रीथर। ये जो सिलिका जेल ब्रीथर है इसको भी चेक करते रहना है। इसका जो अच्छा क्वालिटी जो होता है वो नीला होता है, जब ये नमी को सोख लेता है तो ये गुलाबी होता है, अगर गुलाबी हो जाता है तो उसको तुरंत चेंज किया जाता है। पांचवा पॉइंट है वो है न्यूट्रल। न्यूट्रल का जो ये अर्थिंग होती है, न्यूट्रल का जो ये अर्थिंग होती है इसको हमेशा चेक करते रहना है और इसके जो बॉडी अर्थ है उसको भी हमेशा चेक करते रहना है कि ये शॉर्ट नहीं, ये कट नहीं गया है। और लाइटिंग अरेस्टर का जो अर्थिंग है उसको भी चेक करते रहना है और लोड बैलेंस हमेशा रहना चाहिए। ये ध्यान अगर आप रखते हैं तो ये ट्रांसफार्मर बहुत लंबे समय तक चलता है। तो दोस्तों ऐसे ही दोस्तों टेक्निकल से जुड़े वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दे।